नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I am sure कि आप लोग जब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज एक और case study लेकर आए हूं swiggy की, कि किस तरह से जो है कैसे एक Fail Startup बन गया है 23,000 करोड़ का, और वो भी सिर्फ 4 साल के अंदर। तो इनकी स्ट्रगलिंग स्टोरी क्या है, किस तरह से यहाँ पे इन्होंने क्या ऐसा डिफरेंट करा कि zomato के होते हुए भी ये जो है नंबर 1 बन के जो है सामने आए हैं। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट कर रहा हूँ आज के इस वीडियो को, इस case study को। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है इनकी स्टोरी है। तो ये अगर आपको ये लगे कि आपको यहाँ से समझ में आए कि किस तरह से कोई नई जगह पे जो है दिमाग लगा के अपने ब्रांड को जो है हाईलाइट किया जा सकता है और किस तरह से बहुत कम समय के अंदर काफ़ी बड़ा ब्रांड बनाया जा सकता है, तो ये आज के इस वीडियो में जो है आपको बिल्कुल परफेक्ट जो है नॉलेज मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं swiggy के ओनर्स की। तो जिन्होंने जहाँ पे swiggy ओनर स्टार्ट करा था, लेकिन swiggy से पहले जो है यहाँ पे उन्होंने एक और स्टार्टअप रन का स्टार्ट किया था और उस स्टार्टअप का जो मेन मकसद था, मैं उसमें ज़्यादा नहीं जाऊंगा। उस स्टार्टअप का जो मकसद था, उन्होंने जो दिमाग लगाया था वो ये दिमाग लगाया था कि जो लॉजिस्टिक है, जैसे कि अमेजॉन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, 2012-13 की अगर बात करें तो उस वक्त जो है जितने भी वेंडर्स उनके साथ में पब्लिश हो रखे थे वो खुद जो है शिप करते थे आइटम्स को एंड क्लाइंट्स को। ऐसे में जो है एंड क्लाइंट्स तक जो है कभी टाइमली पहुंच पा रहा था प्रोडक्ट, कभी नहीं पहुंच पा रहा था। तो ऐसे में जो कस्टमर एक्सपीरियंस था वो खराब हो रहा था। तो जब यहाँ पे जो है इस चीज़ को एनालाइज करा इनके ओनर्स ने, swiggy के ओनर्स ने, तो उन्होंने एक स्टार्टअप रन करा था जिसमें उन्होंने लॉजिस्टिक का सॉल्यूशन निकाला था कि हम जो है बीच में मीडिएटर की तरह काम करेंगे। लेकिन जब एक साल ही हुआ था इनके उस वेंचर को चलते हुए, उसी दौरान जो है यहाँ पे अमेजॉन ने और फ्लिपकार्ट वगैरह ने जो है खुद अनाउंस कर दिया कि हम जो है आपकी पूरी शिपमेंट को हैंडल करने वाले हैं। जब एक नए स्टार्टअप के सामने इतने बड़ा स्टार्टअप का जो चैलेंज कंपटीटर खड़ा हो जाए तो डेफिनेटली वो स्टार्टअप जो है बंद ही होगा। तो यही डिसीजन जो है इनके ओनर्स ने लिया और उस स्टार्टअप को बंद कर दिया और दोबारा इन्होंने swiggy के नाम से यहाँ पे वेंचर को स्टार्ट करा। और यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट था, जो कॉन्सेप्ट इन्होंने चेंज नहीं करा, बट अभी सिर्फ थोड़ा सा इंडस्ट्री चेंज कर दी। पहले ई कॉमर्स के लिए जो है लॉजिस्टिक का प्रॉब्लम कर रहे थे, उस पर सॉल्यूशन लेकर आए थे। फिर उन्होंने दिमाग लगाया कि और कैसा, कौन सी ऐसी गैप है जहां पे जो है लॉजिस्टिक की प्रॉब्लम आ रही है। तो इन्होंने देखा कि बहुत सारे रेस्टोरेंट्स ऐसे हैं जो खाना डिलीवर करते हैं घर पे, लेकिन टाइमली नहीं पहुंच पाता है। कस्टमर खाने का पैसा भी देता है, डिलीवरी चार्ज भी देता है, लेकिन उसके बाद भी कस्टमर को खाना जो है वो टाइम पे नहीं मिल पा रहा है। अब ऐसे में जो है यहाँ पे इन्होंने देखा कि बहुत सारे ऐसे रेस्टोरेंट हैं जिनको खाना बहुत अच्छा है, लेकिन वो जो है घर पे डिलीवरी नहीं देते हैं। इस वजह से बहुत सारे लोग जो हैं खाना घर पे नहीं मंगवाते हैं। तो ऐसे में जो है यहाँ पर इन्होंने बहुत अच्छे से दिमाग लगाया कि हम जो है एक मीडिएटर बन जाते हैं, उन सभी रेस्टोरेंट्स के लिए जिनका खाना अच्छा है या उन सभी रेस्टोरेंट्स के लिए जो होम डिलीवरी के लिए एक्टिव है। तो यहाँ पे जो है swiggy ने एक सिटी से स्टार्ट करा और वहाँ पर लोगों को इनकी जो सर्विस है वो काफ़ी अच्छी लगी, क्योंकि टाइमली जो है वो डिलीवर हो रहा था खाना और यहाँ पे जो सर्विस जो है वो ट्रस्ट, इस सर्विस के चलते लोगों में जो है इनका ट्रस्ट बन गया। अब जब ट्रस्ट बन गया तो डेफिनेटली इन्होंने थोड़ा सा जो है इनिशियल स्टेज पे जो है जो भी ट्रांसपोर्टेशन का था वो उसमें से कुछ कमीशन बेस के ऊपर स्टार्ट करा था, लेकिन बाद में इन्होंने जो है एक फिक्स अमाउंट कर दिया कि हम जो है हर डिलीवरी के ऊपर जो है एक अमाउंट जो है वो चार्ज करेंगे जो कि डिलीवरी चार्ज के नाम पे होगा। तो लोगों ने क्योंकि सर्विस अच्छी लग रही थी इसलिए लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं थी वो चार्ज पे करने के लिए, और इसी तरह से swiggy जो है आगे बढ़ने लग गया। फिर एक सिटी, दो सिटी, तीन सिटी, चार सिटी, मल्टीपल सिटीज में हो गया, बट यहीं तक आकर जो है swiggy नहीं रुका है। swiggy ने अपने और भी बिजनेस को और एनहेंस करने के लिए लोगों की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको आइडेंटिफाई करा और आइडेंटिफाई करके उस पे जो है सॉल्यूशंस लेकर आया। अब वो सॉल्यूशंस क्या हैं चलिए मैं आपको बताता हूं। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और यहां पर जो है आप नीचे जाते हैं तो यहां पे आप देखते हैं यहाँ पे swiggy है, पॉप, swiggy सुपर और swiggy डेली, ये तीन तरह की सर्विस जो है ये अलग से भी चलती हैं जो कि swiggy प्रोवाइड करता है। पहले यहाँ पे swiggy पॉप के बारे में बात करते हैं कि swiggy पॉप है क्या। ये बेसिकली लोगों को ऐसे लोगों के लिए ये जो है इन्होंने ऑप्शन एक्टिवेट करा है। ये सर्विस सिर्फ उनके लिए जो सिंगल पर्सन है। अगर कोई बहुत जगह पे ऐसा होता है कि सिंगल पर्सन जो है अगर कोई ऑर्डर करना चाहता है तो कई रेस्टोरेंट से जो है खाना कितना ज़्यादा आता है, कहीं से कम आता है, कोई एक डिश ऑर्डर करना चाहता है, कोई एक आ, कोई भी पर्टिकुलर पोर्शन है उसको करना चाहता है, लेकिन वो सारी चीज़ें पॉसिबल नहीं हो पाती क्योंकि अगर सिंगल इंसान है तो उसके लिए जो बजट है सिंगल के हिसाब से रेस्टोरेंट से अगर हम पहले पिकअप करते हैं वहाँ पे जो है बढ़ जाता है। तो यहाँ पे जो इन्होंने पॉप लेकर आए swiggy पॉप, ये swiggy पॉप जो है बहुत ही फेमस हुआ। अब इसलिए क्या है कि यहाँ पे सिंगल सर्विस मील, मतलब सिंगल सर्व मील है, मतलब एक इंसान के हिसाब से जो पॉप के अंदर जो है वो एक इंसान के हिसाब से ही खाना जो है वो पोर्शन जो है वो डिजाइन करा गया है। इसके अंदर फ्री डिलीवरी है, कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगेगा। और यहाँ पे इस चीज़ का भी ध्यान रखा swiggy ने कि क्योंकि एक सिंगल इंसान है तो वो एक टाइम पे जो है अपने खाने के लिए सौ डेढ़ सौ रुपये या मैक्सिमम दो सौ रुपये जो है एक टाइम का खर्च करना चाहता है। इसी को ध्यान में रखते हुए इन्होंने कुछ इस तरह से जो है पॉप के अंदर ऑर्गेनाइज करा रेस्टोरेंट के साथ में कुछ ऐसे मिलके कि डेढ़ सौ से सौ से डेढ़ सौ के बीच में मैक्सिमम दो सौ के तक जो है उनकी डिलीवरी भी हो जाए, क्वालिटी भी रहे और मील जो है बहुत ही प्रॉपर तरीके से मिल जाए। तो ये भी एक सक्सेसफुल वेंचर बन गया यहाँ पे swiggy का। और बहुत ही जितने भी सिंगल्स हैं मोस्टली जो है यहाँ पे swiggy पॉप को इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ से भी swiggy जो है काफ़ी अच्छा कमा रहा है। अब बढ़ते हैं दूसरा जो कि है swiggy सुपर। अब swiggy सुपर जो है ये एक इनका मेंबरशिप प्रोग्राम है। तो अगर आप इनका मेंबरशिप प्रोग्राम लेते हो तो यहाँ पे आपको मिलता है अनलिमिटेड फ्री डिलीवरी। मतलब अगर आपने मेंबरशिप swiggy सुपर की मेंबरशिप ले ली तो आपको जो है यहाँ पे फ्री डिलीवरी मिलेगी, चाहे आप कितनी बार भी ऑर्डर करें। यहाँ पे जो है आपको free delights, no surge free है और इस तरह की कई सारी चीज़ें हैं। मतलब कहने का ये है कि अगर आपका जो है अनलिमिटेड फ्री डिलीवरी और अगर आप किसी भी रेस्टोरेंट से ऑर्डर करते हो और आपका ऑर्डर जो है नाइन्टी नाइन रुपीज़ से ज़्यादा है तो आपका जो है डिलीवरी फ्री करी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है no surge fee during rain, बारिश के दौरान भी आपसे कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं ली जाएगी, या फिर जो है हाई डिमांड्स होती है जब आपकी, तो उस वक्त भी जो है आपसे कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा जो चार्जेस जो है नहीं लिए जाएंगे। इसके अलावा जो है सुपर सरप्राइज जो है यहाँ पे कुछ और बहुत सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल हैं। तो ये हो गया यहाँ पे मेंबरशिप। यहाँ पे मैं बता दूं कुछ फोर्टी नाइन रुपीज़ का पर मंथ का यहाँ पे इनकी मेंबरशिप है। तो अगर आप इसको ट्राई करना चाहते हैं तो फोर्टी नाइन रुपीज़ बहुत ही नॉमिनल फीस है, जिसका आप इस्तेमाल करके जो है इसका मेंबरशिप ले सकते हैं और उसके ऑर्डर जो है फ्री के अंदर डिलीवरी करवा सकते हैं। तो यहाँ से भी जो है swiggy काफ़ी अच्छा कमा रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है swiggy का यूज़ करते हैं और जो लोग रेगुलर यूज़ करते हैं उनके लिए ये एक बहुत ही बड़ा बेनिफिट हो जाता है। अब बढ़ते हैं इसका तीसरा वेंचर जो है वो है swiggy डेली। अब swiggy डेली में ये क्या करते हैं, घर जैसा खाना एवरी डे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हर आप सिंगल रहते हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोफेशनल्स हैं जो दूसरे सिटी में जाके जो है रहते हैं और सिंगल हैं, उनको खुद खाना बनाना जो है अच्छा नहीं लगता है या बना नहीं पाते हैं किसी वजह से। तो ऐसे में जो है यहाँ पर लोगों की जो प्रॉब्लम्स होती है कि यार डेली खाना कहाँ से मिले और खाना जो है वो बहुत अच्छा होना चाहिए। तो ऐसे में बहुत सारी लोकल टिफ़िन सर्विसेज वगैरह चलती हैं, लेकिन उनमें जो क्वालिटी है वो मेंटेन नहीं रहती है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे swiggy ने जो है ये एक swiggy डेली का जो है यहाँ पे चालू करा और जिसके अंदर जो है आपको होम स्टाइल का मील दिया जाता है। यहाँ पे इजी सब्सक्रिप्शन है, मतलब आपको कोई ऐसा नहीं है कि आपको कोई पर्टिकुलर काम ये लेना ही पड़ेगा या नहीं लेना पड़ेगा, आपके पास बहुत ही ईजी है और इजी ऑन दी पॉकेट, मतलब आपको जब मील चाहिए तब आप मंगवाएं, जब मील नहीं चाहिए तब मील ना मंगवाएं, ये आपके ऊपर डिपेंड है। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ यहाँ पे कांटेक्ट करा है, कुछ ऐसी घर पे जो शेफ है, जो बहुत सारी ऐसी लेडीज़ हैं जो होम होम वाइफ्स हैं, राइट। तो यहाँ पे हाउस वाइफ्स हैं, not home wife, house wives हैं। तो ऐसे में जो हाउस वाइफ्स हैं उनको खाना बनाना उनकी हॉबी है, तो वो चाहती हैं कि उनको कुछ उससे अर्निंग भी हो जाए। तो ऐसे लोगों को ये लोग कांटेक्ट कर रहे हैं और उनके घर से जो खाना बनकर जो है एंड यूजर तक पहुंचाया जा रहा है। तो ये भी एक बहुत बड़ी प्रोफेशनल्स की जो प्रॉब्लम है खाने को लेकर, वो भी यहाँ पे सॉल्व हो रही है। तो यहाँ पे swiggy ने काफ़ी अमेजिंग काम करा है और बहुत सारी डेली रूटीन की जो प्रॉब्लम्स हैं लोगों की खाने पीने से रिलेटेड, उस चीज़ को यहाँ पे सॉल्यूशन करते जा रहा है। तो गाइज मैं यहाँ पे भी आपको बता रहा हूँ कि ये भी अगेन एक case study है, एक एनालाइज करना है किसी वेबसाइट को किस तरह से एनालाइज करा जाता है, किस तरह से किसी बिजनेस को एनालाइज करा जाता है, किस तरह से उसके जो है पॉजिटिव पॉइंट्स जो है वो देखे जाते हैं, किस तरह से उन्होंने जो है प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करा है, किस प्रॉब्लम का कैसे सॉल्यूशन लेकर आए हैं, ये चीज जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी swiggy जैसा कुछ भी करना चाहते हैं तो आपको अभी भी देखना है, ये दिमाग लगाना है कि ऐसी और कौन सी प्रॉब्लम्स हैं लोगों की जो आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं और बहुत ही बजट के अंदर होना चाहिए, तभी वो चीज़ फेमस होती है। I am sure video आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपका कोई भी सुझाव है, कोई भी आपका जा चाहते हैं कि किसी और स्टार्टअप के ऊपर जो है आपको पूरा एनालाइज करके दूं, तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के दीजिएगा। तो डेफिनेटली उसके ऊपर भी आपको वीडियो बहुत ही जल्द देखने को मिलेगी। सो आज के इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। अगला वीडियो आने तक सेफ रहें, अलर्ट रहें and be always good to others.